बहुत से कमेंट आ रहे थे कि instagram reels par views के लिए वीडियो बनाइए, तो आज आप लोगों के लिए नई वेबसाइट लेकर आया हूं जो आप लोगों को unlimited views देगी instagram reels पर। तो आप लोगों को वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करना है। और जैसा कि मेरे चैनल पर इस समय गिव अवे चल रहा है, तो आप लोगों को गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है। अगर आप विनर बनते हैं तो आप लोगों की भी लाइक्स, फॉलोअर्स और views बढ़ा दिए जाएंगे फ्री में। तो आप लोगों को उसके लिए क्या करना है, आप लोगों को हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है और अपना यूज़र नेम लिख देना है कमेंट में। मैं आप लोगों के, अगर आप विनर होंगे तो फॉलोअर्स ज़रूर बढ़ाऊंगा। तो आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोगों को views बढ़ाने के लिए ये सीधे क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को Insta Insta growing Insta growing search कर लेना। Insta ग्रोइंग सर्च करने के बाद आप लोगों को यहाँ दूसरे नंबर वाली वेबसाइट पर इस फ्री instagramviews ट्रायल पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यूज़र नेम लिख देना है। तो एक विनर हुए हैं, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ उन्हें को और उनकी एक reels par views बढ़ा के मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ये हैं विनर, तो इनके नौ, नौ views हैं, इसी पर हम मैं बढ़ा के आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ से आप लोगों को कॉपी लिंक कर लेना है अपने वीडियो का। लिंक कॉपी करने के बाद आप लोगों को यहाँ चले आना है और यहाँ पर इनका पहले इंस्टाग्राम नेम क्या है, लिलरोबोट बॉय जीरो दो। चलिए इसको मैं लिख लेता हूँ। रुकिए, लिलरो बोट बॉय, कैसा इनका नाम है, लिलरोबोट बॉय जीरो दो। आप लोगों को यूज़र नेम सही से लिखना है और मैं एक अपना ईमेल डाल देता हूँ, फिर सेलेक्ट अकाउंट कर देता हूँ। तो आप लोग को जब views बढ़ाने होंगे तो आप लोग हर बार ईमेल चेंज कर लीजिएगा। देखिए इनके आगे यहाँ पर छः दिखा रहा है, वहाँ पर नौ views दिखा रहे हैं। तो चलिए अब मैं इसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ, सौ views मिलेंगे। तो आप लोग भी ऐसे बन सकते हैं, गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो अब यहाँ से आप लोगों को दस या पंद्रह मिनट में आप लोगों के व्यूज़ भेज दिए जाएंगे। तो आप लोग पंद्रह मिनट कम से कम इंतज़ार करिएगा, फिर आप लोगों के इंस्टाग्राम par views increase होना शुरू हो जाएंगे। तो आप लोग ऐसे करके अपने वो बढ़ा सकते हैं व्यूज़। तो यहाँ पर डन कर दीजिएगा। डन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर इसको फिर गेट now. अब आप लोगों का ऑर्डर लग गया है और ये अभी थोड़ी देर में दस पंद्रह मिनट बाद आप लोगों के वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो देखते हैं कुछ बढ़े या कुछ ही नहीं बढ़े। नौ हैं, कुछ देर बाद आप लोग दस पंद्रह मिनट बाद बढ़ जाएंगे इंस्टाग्राम par views. तो आप लोग आप लोग इंतज़ार कर लीजिएगा दस पंद्रह मिनट, फिर आप लोगों के फॉलोअर ये लाइक्स बढ़ जाएंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, गिव अवे में पार्टिसिपेट ज़रूर करें। धन्यवाद।